भारत माता की मेरे प्यारे देश वाच्छियों मेरे परिवार जन आज वो शुब घड़ी है जहम देश के लिए मर मिटने वाले देश की आज हदी के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले आजीवन संगर्ष करने वाले फांसी के तक्त पर चड़कर के भारत मा की जय के नारे लगाने वाले अंगिनत आज हदी के दिवानों को नमन करने का ये पर्व है उनका पुन्य समर्ण करने का पर्व है आज हदी के दिवानों ने आज हमें आज हदी के इस पर्व में स्वतंत्रता की सांस लेने के लिए स्वभाग्य दिया है ये देश उनका रणी है ऐसे हर महा पुरुष के प्रती हम अपना स्रद्धा बहा व्यक्त करते हैं मेरे प्यारे देश वास्यों आज जो महानुभाव रास्त्र रक्षा के लिए और रास्त्र निर्मान के लिए पूरी लगन से पूरी प्रतिवर्द्धा के साथ देश की रक्षा भी कर रहे हैं देश को नई उचाई पर ले जाने का प्रयास भी कर रहे हैं चाहे वो हमारा किसान हो हमारा जवान हो हमारे नवजवानों का होसला हो हमारी माथा और बहनों का योगदान हो दलित हो पीडित हो शोचित हो बंचित हो अभावों के बीज भी स्वतंत्रता के प्रतिविश की निष्ठा लोग तंत्र के प्रति उसक्रिश्रद्धा ये पुरे बिश्व के लिए एक प्रेरख घटना है मैं आज ऐसे सभी को आधर पुर्वक नमन करता हूँ प्राकुर्टिक आपदा के कारण हम सब की चिंता बढ़ती चली जा रही है प्राकुर्टिक आपदा में अनेक लोगों ने अपने परिवार्जन खोए है संपत्ति खोई है राष्ट्र ने भी पारावार नुक्सान भोगा है मैं आज उन सब के प्रती अपनी संबेदना व्यक्त करता हूँ और मैं उन्हें विश्वाद दिलाता हूँ कि यह देश इस संकट की घड़ी में उन सब के साथ खड़ा है मेरे प्याने देश स्वासियों हम जड़ा आजहदी के पहले के वो दिन याद करे सैंकडो साल की घुलामी हर कालखन संगर्ष का रहा युवा हो बुजर्ग हो किसान हो महिला हो आदिवासी हो उन्होंने गुलामी के खिलाब जंग लड़ते रहे अभीरत्य जंग लड़ते रहे इतियास गवा है कि 1857 के 37 संगराम जिसको हम याद करते हैं उसके पुर्व भी हमारे देश के कई आदिवासी छेत्र थे जहां आजादी का जंग लड़ा जाता था शाथियों गुलामी यदा इतना लंबा काल खान जुल्मी शाचक अप्रम पार यातना है सामाने से सामाने मानवियों का विस्वात तोड़ने की हर तरकीव है उसके बावजुद भी उस समय की जन संग्खा के हिसाब चारिब 40 करोर देश वासी आज़ादी के पुर्व चारिश करोर देश वासीयों ने वो जज़वा दिखाया वो सामर्थ दिखाया वो एक सपना लेकर के चले एक संकल्प लेकर के चलते रहे जूजते रहे एकी स्वर्था बंदे बातरम एकी सपना था भारत की आज़ादी का 40 करोर देश सवासीयों ने और हमें गर्व है कि हमारी रगों में उनी का खून है वो हमारे पुर्वत थे सिर्फ 40 करोर 40 करोर लोगों ने दुनिया की महा सत्ता को उखाड़ करके भैक दिया था गुलामी की जंजुरों को तोर दिया था अगर हमारे पुर्वत जिनका खून हमारी रगों में है आज हम तो 140 करोर है अगर 40 करोर गुलामी की बेडियों को तोड़ सकते है अगर 40 करोर आज़ादी के सपने को पुर्ण कर सकते है आज़ादी लेकर के रह सकते है तो 140 करोर देश के मेरे नागरीक 140 करोर मेरे परिवार जान अगर संकल पर लेकर के चल पड़ते हैं एक दिशान निर्धारित करके चल पड़ते हैं कदम से कदम मिलाकर कंद से कंदा मिलाकर अगर चल पड़ते हैं तो चुनोतियां कितनी भी क्यों न हो अभाव की मात्रा कितनी हित्तिवर क्यों न हो संसाधनों के लिए जूजरे की नौबत हो तो भी हर चुनोति को पार करते हुए हम सम्रद्ध भारत बना सकते हैं हम 2047 विखसीज भारत का लक्ष प्राप्त कर सकते हैं अगर चानीस करोर देषवासी अपने पुर्षार्थ से अपने समझ से अपने त्याग शे बलिजान се कि अजादी दे सकते हैं आजाध भारत ''BNA सकते हैं'' तो एक सो चानीस करोर देषवासी उसी भाव से संब्रिद्ध भारत भी बना सकते हैं साथियों वो एक समय था जब लोग देश के लिए मरने के लिए प्रतिबद्द थे और आज हादी मिली आज ये समय है देश के लिए जीने की प्रतिबद्द था अगर देश के लिए मरने की प्रतिबद्द था आज हादी दिला सकती है तो देश के लिए जीने की प्रतिबद्द था सम्रुद्ध भारत भी बना सकती है साध्यों विक्सिद भारत 2047 इस तरफ भाषन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिशम चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाव लिये जा रहे है और हमने देश वाज़ियों से सुझाव मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरी को ने विक्सिद भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाव दिये है हर देश वाज़ि का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है हर देश वाज़ि का संकल्प उसमें जलकता है युवा हो गुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीद हो आदिवासी हो पहड़ों में रहने वाले लोग हैं शहरों में रहने वाले लोग हैं हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का सो साल मनाएगा तब तक विक्षित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझाओं को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्किल्ड केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखा 2047 विक्षित भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनुफेक्चरिंग का ग्लोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटीज ग्लोबल बने इसके लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतनी सालों के बाद हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाव दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाव दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाज पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूड को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पोँचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाव दिया कि देश-बैस्थानी अस्वराज के संस्ताव से ले करके अनेक की काईया है उन सब में गवन्नांस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके प्रतिचिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय ववस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ड सिटीज बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृतिक अपनाओं के बीच शासन प्रसासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिक्ष में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो परमपरिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब होलिस्टिक हेल्ट केर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की परमपरिक आउसदिया और मेलनेज हब के रुपे भारत को विक्सित करना चाहिए कोई कहते हैं कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी उकानोमी बनना चाहिए